किसी भी परकार के किसी भी समूदाय की कोई भी दुकान आज वर्किंग में नहीं थी उस मार्क पर हमारा मार्क अलड़ी था हमें अपने मंदिरों थार्मिकth और पर रहा हैं लोगरा क्विद्ध ओ करने को संगठनों ने इसमें परती भागी रहे हैं मैं बता दू आपको कि बजरंग दलने इस यात्रा को प्रारंप किया था बिल्कुल शुरू में पर्थमवर्श इस यात्रा को पूंड़ते बजरंग दलने की शुरू किया था और उसके बाद में next year जब यह यात्रा हुई नहीं देखिए किसी भी करेकरता में अगर पिछले साल की यातरा देखते हैं तो हिंसा बढ़क गई थी यादे कुछ अच्छी नहीं है लेकिन इस बार सरकार ने पिछली बार से सबक लेते हुए काफी उखता इंतिजाम कर रखे थे परसाशन भी सक्थ तालर्ट मोड पे था तो आप बताएए कैसी क्या इंतिज दिया है और दूसरी बात मेरे को ये देखने को मिला है कि वहां पर जब हम गए तो जो हमारा मार्ग था उस दुकान जो थी वो हमारे मार्ग में totally दुकाने बंद थी यानि कि किसी भी प्रकार के किसी भी समूदाय की कोई भी दुकान आज वरकिंग में नहीं थी उस मार्ग पर जिस मार्ग पर हमारा जो मार्ग ओरड़ी तै था अभी आपने रूट के बात के, अपने मार्क के बात के, तो एक बार यही बताईए, क्या रूट था आज की यातरा? देखे हमारी जो यात्रा का रूट था सबसे पहले हमारी जो सर्धालू है बक्तिकर्ण है वो सबसे पहले नलड महादेव मंदिर पर पहुंचते हैं नलड के अंदर जहां पर गोर्मेंट मेडिकल कोलिज भी है वहां पर एक प्राचिन सीव मंदिर है जहां पर ये सारे भक्त जाकर जलाविशे करते हैं और वहां से यात्रा को प्रारम करते हैं उसके बाद में जो ये यात्रा है ये निकलती है जिरका फ्रोजपुर मंदिर के लिए वहां पर भी एक बड़ा सीव मंदिर है और काफी मानेता है जो पांडव कालीन मंदिर है ये दोनों मंदिर और वहां स जो है ना लोग अपने अपने घरों को लोड़ते हैं अगर हम यात्रा के इतिहास के बार में बात करते हैं तो बहुत पहले से तो यात्रा नहीं चलाई जारी है जितना हमने रिपोर्ट्स में देखा और पढ़ा है शाएद 2020 से यात्रा शुरू हुई है यह तो यात्रा का गुदा बाबामरनाथ की यात्रा भी आज लगातार जारी है तो उद्देश से इसके पीछे कुछ भी नहीं है हमें अपने मंदिरों की हमें अपने धार्मिक स्थुलों का रख रखाओ एक जुम्मेवारी के साथ में देखना पड़ता है उसके हिसाब से इस परकार की यात है हमारी रहती है और यह हिंदु संथ समाज की अगवाई में हिंदु समाज जिसको करता है जहां उसकता पड़ती है महाँ पर यह चीजे होती है और समाज अपनी श्वेच्छा से इस काम को करता है अगर हम आज की आतरा को देखते हैं तो बिट्टु बजरंगी बजरंग दल इनको दूर रखा गया यातरा से धार्मे की आतरा थी तो इसमें ये हिचक क्योंकि दूर रखना पड़ा नहीं, देखें, इसमें दूर रखने की किसी परकार की कोई इस परकार का नहीं है, कि संगठन ने या फिर हिंदू समाज ने या संत समाज ने ये कहा हो, कि इसमें किसी परकार के कोई अलग से व्यक्ति या कोई विशेश संगठन को इसमें कोई दूर नहीं किया गया है, सभी के संगठन से कोई कोई परहिज किया गया है ऐसा कुछ नहीं है अभी शिवदात्री के समय दला भी शेक क्या फिद से होगा देखिए शिवदात्री तो अब तो श्रावन मास चल चुका है और इसमें परतेक सोमवार को भारी संख्या में सरधालू सुवेता पोचेंगे और य हमने इस यात्रा को शुरू किया अब हम इस यात्रा को समाज के हातों में सोप रहें और आगे से इस यात्रा को समाज पूरा करेगा समाज हमसे जो सहयोग मांगे गा या जो विवस्ता मांगेगा हम उसमें सहयोग करेंगे यह बजरंगदल का कहना है विशंद परिशत का कह आज का ये मेरा अंतिम सवाल होगा आपसे पिछले साल की यातरा को देखते हैं हिंसा भड़की आगजनी हुई काफी कुछ हुआ वहाँ पर तो क्या इस बाल लोगों के मन में कुछ डर नहीं था भीड उतनी ही थी या कुछ कमी आई भीड में किन-किन जिलों से लोग आये है देखे हरियाना प्रांत के सभी जिलों से इस यातरा में भगदगन और सरधालू इस यातरा में सामिल हुए है और डर और भहनाम की कोई चीज किसी परकार की नहीं देखी किसी भी करेकरता में जो करेकरता गए है अपने पूरे विश्वास और अपने मन से इस यातरा के अं बहुत अच्छा उच्छा था, जब हम यात्रा को कर रहे थे, तो वहां पर अलगला के संगठनों के लोग और अलगला के हिंदू समाज के लोग वहां पर अपने तरीके से स्वागत कर रहे थे, फूल मालाओं से स्वागत कर रहे थे, पुष्प नोच्छावर कर रहे थे, सा पूरा उच्छा लोगों के अंदर था और बहुत ही अच्छी आत्रा रही पूरे उच्छा के साथ इस आत्रा को सभी ने पूरा किया है। दिख दो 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 के साथ को सभी का साथ बहुत ही आत्रा रहीं ही ने पूरा रहीं है।